यहाँ से टिकट लेके हम लोग ऊपर निकलेंगे, जो एंट्री फी है यहाँ पे पे करके। Reiek Peak का टिकट। सो ये एंट्री गेट यहाँ का। सो यहाँ पे पार्क करके हम लोग स्कूटी को आगे ट्रैक करके जाएंगे, क्योंकि रास्ता इतना अच्छा नहीं है और ड्राइव नहीं कर सकते एक्चुअली। देखिए बहुत ही ख़राब रास्ता है यहाँ, तो यहाँ चढ़ेगा नहीं, तो पैदल ही जाएंगे ऊपर ट्रैक करके। अभी करीब करीब आधा घंटा जैसे ट्रैक है यहाँ पे। सो आधा घंटा ट्रैक करके आप ऊपर पहुँचेंगे। ये जंगल कुछ कुछ मुझे नागालैंड का जोको वैली का याद दिला रहा है एक्चुअली। इसी टाइप trekking आप लोगों ने देखा होगा, मैं वेस्टर्न जोको वैली का जब trekking किया था। देखिए पीक के ऊपर पहुंचते ही पूरा नज़ारा ही बदल गया पूरा। देखिए कितने घने घास है चारों ओर और खुला आसमान, बहुत ही अलग व्यू है यहाँ का।
ठंडी ठंडी हवा चल रही है यहाँ पे ऊपर पीक के ऊपर, तो बहुत ही सुंदर व्यू है। देखिए चारों ओर। हाँ, वर्थ टू विजिट प्लेस है सच में भी। वाह, सो ब्यूटीफुल। हाँ, बहुत ही शानदार व्यू यहाँ से। देखिए कितना प्यारा व्यू है, बहुत ही खूबसूरत व्यू। सो थोड़ा रेस्ट करने बैठे हैं यहाँ पे हम दोनों या। सो रेस्ट करके फिर वो जो ऊपर देख रहे हैं उधर जाएंगे, उधर जाके ड्रोन शॉट वगैरह लेंगे और आप लोगों को पूरा व्यू दिखाएंगे ऊपर का। तो हम लोग हैं reiek Peak पे, mizoram. सो देखिए व्यू यहाँ का, कितना प्यारा व्यू, बयां नहीं कर सकते इस खूबसूरत जगह को। The land of highlander Mizoram. Yo, we are at the highest point.
सो ये रमपम लाए ऊपर खाने के लिए। सो कुछ खाओ के भूख भी लगा है तो एक्चुअली यहाँ जब भी आएंगे तो कुछ भी अगर ले के आते हैं खाएंगे तो प्लास्टिक वगैरह इधर मत फेंकिएगा, क्योंकि बहुत ही साफ़ सुथरा जगह है ये। तो जो लेके आए वो नीचे ले जाना ही बेटर रहेगा। डस्टबिन आप लोगों को नीचे मिल जाएगा तो वहीं लेके डिस्पोज कर दीजिएगा सभी प्लास्टिक्स वगैरह जितने भी आप कुछ खाने के अगर सामान लेके आते हैं तो, क्योंकि खूबसूरत जगह को गंदा नहीं करना चाहिए, नहीं तो पूरा टूरिस्ट प्लेस गंदा हो जाएगा। बहुत ही अच्छे अच्छे टूरिस्ट प्लेस और बहुत ही साफ़ सुथरा है एक्चुअली mizoram aizawl के जो नियरेस्ट प्लेसेस भी हैं सभी प्लेस। सो ध्यान में रहे ये सब। और इतने साफ़ सुथरा विलेज सच में पहले बार मैंने देखा। एक प्लास्टिक और एक भी गंदा आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा इस विलेज पे। जैसे लग रहा है पूरा विलेज को झाड़ू मार के रखा हुआ है। सो ये देखिए solomon temple, कितना प्यारा जगह, कितना खूबसूरत ये चर्च बना हुआ है एक्चुअली। आप देख सकते हैं ये कितना बड़ा है, एक कुछ डिफरेंट ही टाइप का स्ट्रक्चर है ये देखने में।
और मेरे पीछे देखिए ये बड़ा सा चर्च, तो मैं अंदर जाके भी आप लोगों को दिखाऊंगा solomon temple, जो कि one of the most famous church है aizawl सिटी का। सच में भी बहुत ही खूबसूरत से रखा गया और बहुत ही अच्छा से मेंटेन किया गया है इसको। आप देख सकते हैं कुछ अलग ही फील हो रहा है यहाँ पे आके।